Hello everyone, welcome once again. Students, last video में हमने a photograph poem को हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ समझा था और आज की इस वीडियो में हम इस पोएम का Central Idea पढ़ेंगे, समझेंगे। I hope कि आपको बहुत इजीली समझ में आएगा। और स्टूडेंट्स ध्यान रखिएगा कि अगर आपको ये Central Idea समझ में आ जाता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। That is very important to me. Start करते हैं poem Photograph का central idea. Poem A Photograph is a soulful tribute given to her mother. Poem Photograph जो है ये एक सोलफुल, बहुत ही दिल से भरी हुई, आत्मा से भरी हुई ट्रिब्यूट है। गिवन टू हर मदर, जो दी गई है अपनी मम्मी को बाय the poetess, कवित्री के द्वारा, और इनका नाम है Shirley Toulson. Poem Photograph is a soulful tribute given to her mother by the poetess Shirley Toulson. The poem begins with a description of a photograph. ये पोएम शुरू होती है एक डिस्क्रिप्शन से और वो डिस्क्रिप्शन है एक photograph के बारे में। The poem reflects the passage of time. ये पोएम रिफ्लेक्ट करती है पैसेज ऑफ टाइम, समय का बीतना, एंड इट्स थ्री स्टेजेस, और उस समय की थ्री स्टेजेस, तीन अवस्थाएं, तीन पड़ाव। इन द फर्स्ट स्टेज, पहली बारी की जो स्टेज है, the photograph shows his mother enjoying a holiday. तो उसमें दिखाया गया है कि किस तरह से पोएटेस की मदर हॉलिडे एंजॉय कर रही हैं ऑन आ बीच, समुद्र के किनारे, along with her two girl cousin, साथ में अपनी दो चचेरी बहनों के, कजिन्स हैं और वो गर्ल हैं, तो अपनी दो कजिन्स के साथ बीच पर उनकी मम्मी इंजॉय कर रही हैं हॉलिडेज को। Her mother was twelve years old at the time, और उस समय उनकी मम्मी बारह वर्ष की थी, छोटी बच्ची थी वह। The second stage transports us to twenty to thirty years later. Second stage हमें ले जाती है ट्वेंटी थर्टी इयर्स लेटर, उस बारह वर्ष की अवस्था के बाद जब उनकी मदर ट्वेंटी या थर्टी इयर्स की हो गई थी। दिस स्टेज शोज, और वो स्टेज ये शो करती है, when her mother was laughing at her childhood photo, जब उनकी मम्मी खुद अपने उस फोटो को देखकर हंस रही थी, अपने बचपन के फोटो को देखकर उनकी मम्मी हंस रही थी जब वो बड़ी हो गई, बीस तीस साल की।
She is laughing at the dressing style. अब वो हंस क्यों रही थी? अब वो हंस रही थी अपनी ड्रेसिंग स्टाइल पर। In the picture at a beach. जो बीच की ये तस्वीर खींची गई थी उस तस्वीर में उन्होंने जिस तरह के कपड़े पहने थे उसको देखकर वो हंसती हैं। इन द थर्ड स्टेज, और तीसरी स्टेज में द पोएटेस सैडली रिमेम्बर्स, कवित्री जो पोएट हैं शेरले टाउलसन, वो बहुत दुखी होकर याद करती हैं the dead mother with broken heart, अपनी डेड मदर को अपने टूटे हुए दिल से, क्योंकि उनके दिल को दुख है। Thus, the central idea of the poem is that the photograph has captured one moment. इस प्रकार Central Idea जो है वो हम ये कह सकते हैं कि फोटोग्राफ ने कैप्चर कर लिया है, पकड़ लिया है वन मोमेंट, एक पल, फ्रॉम हर लाइफ, उनके जीवन से। Time moves on but that moment lives forever. Time आगे चलता रहता है लेकिन वो मोमेंट एक जगह जीवित है, फॉरएवर, हमेशा के लिए, इन द photograph. उनकी मदर अब इस दुनिया में नहीं है लेकिन फोटोग्राफ में वो समय हमेशा उसी तरह से चलता रहेगा, कभी नहीं बदलेगा, वो उस फोटो में मुस्कुराती रहेंगी। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, वीडियो को लाइक किया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में स्टेंजा क्वेश्चन आंसर्स के साथ। Thank you so much.